हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है भाई Exam Master चैनल में। और ये होगा अलंकार की ट्रिक दो तरीकों से, एक फिल्मी तरीका और एक ट्रेडिशनल हमारा लिटरेचर वाला तरीका, साहित्य वाला तरीका, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अलंकार को दिमाग में कैसे फिट करना है ट्रिक से। You know trick made it easy, मतलब आसान बना देना चीज़ों को। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग से अलंकार की जो कठिनाई है, जो ना समझ पाने की समझ है, वो समझ आज से आपकी भूल जाएंगे और अच्छी वाली समझ आ जाएगी जिसमें आप चीज़ों को समझ पाओगे। ठीक है, तो अलंकार की ट्रिक में सबसे पहले तो ये देखेंगे कि ये ना एक बड़ी फेमस कविता है, बार बार एक वर्ड जो आए अनुप्रास की भाषा, यानी अगर कोई वर्ड बार बार आ रहा है, कोई वर्ण, वर्ण समझते हैं ना, जैसे वर्ण का मतलब हो गया का, खा, अब का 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 बार बार आ रहा है, है ना। काका ने काकी को कहा कहिए क्या हाल है, तो काका का बार बार आ रहा है। या चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी के चम्मच से जो भी है चटनी चटाई। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जहां पर कोई वर्ड बार बार आए वहां पर हम अनुप्रास अलंकार रखेंगे। इसका एक ट्रेडिशनल एग्जाम्पल है अनुप्रास अलंकार का, तरनी तनुजा तटतमाल तरवर बहुछाए, यानी त त त त त त की आवृत्ति जो है वो बार बार हो रही है, तो हम अनुप्रास अलंकार लगाएंगे। हालांकि अनुप्रास के बहुत सारे सब टाइप्स हैं, मतलब अनुप्रास में छेका, लाटा, ये इतना डीप में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं, वो कभी मैं आपको फिर से बता दूंगा। फिर आते दूसरे में, और यमक में जोड़ा आकर अलग अर्थ दर्शाता है, यानी यमक अलंकार में क्या होता है, जोड़ा, यानी किसी शब्द का जोड़ा आता है। जैसे बड़ा फेमस एग्जाम्पल है कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिका, यानी कनक और कनक, एक कनक का मतलब हुआ सोना और दूसरे कनक का मतलब हुआ धतूरा, है ना। यहां पर कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिका है, मतलब बहुत ही ज्यादा मादकता है, यानी धतूरे से भी ज्यादा मादकता सोने में है। एक कनक का अर्थ है धतूरा और एक कनक का अर्थ है, क्या अर्थ है, सोना। अब इसको अगर आप समझें तो एक बड़ा ही प्रचलित फिल्मी गाना है, सजना है मुझे सजना के लिए। तो यहां पर सजना जी जो हैं, सजना है मुझे सजना के लिए, एक सजना जो है वो डेकोरेशन वाला है ना, लड़की जो अपने प्रियतमा के लिए श्रृंगार वगैरह करती है, सजना संवरना सजना। और एक सजना जो है वो उनके प्रियतम जी हैं, उनके हस्बैंड, प्रेमी, जो भी आप समझ लीजिए। तो यहाँ पर ये अलग यमक अलंकार है, सजना है मुझे सजना के लिए। तो ये चीज जो है यमक अलंकार में इसे हम समझते हैं। अब आता है श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार में क्या होता है, श्लेष अलंकार का एग्जाम्पल क्या है ये समझते हैं। देखिए, श्लेष को अंग्रेजी में कहते हैं पुन, पी यू एन। तो अनुप्रास और यमक I think आपको एकदम क्लियर हो गया होगा ना। अब बात करेंगे हम श्लेष अलंकार की। श्लेष में एक तो ट्रेडिशनल एग्जाम्पल ये है कि सबसे पहले इसकी परिभाषा जान लो कि शब्द आपका एक ही रहता है, है ना। श्लेष में एक शब्द के अर्थ अनेकों भाई, यानी शब्द एक ही है लेकिन अर्थ अनेक है। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, है ना। पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। ये जो लाइन है पानी गए ना उबरे वाली, इसमें पानी जो है ये एक ही बार है ना, पानी गए ना उबरे, यानी पानी के जाने के बाद नहीं उबर पाते कौन कौन, मोती, मानुस और चून। अब इस पानी का जो अर्थ है ये मोती के लिए चमक, मनुष्य के लिए इज्जत और चूने के लिए पानी ही, तो तीन अर्थ हुए, शब्द एक है इस लाइन में पानी। तो ये होता है श्लेष अलंकार। जैसे फिल्मी गाने में मैं आपको बता दूं, मोहब्बत बरसा देना तू सावन आया है, गाना सुना होगा आप सबने बड़ा अच्छे से, ये श्लेष अलंकार है। कैसे, मोहब्बत बरसा देना तू, खैर मुझे गाना नहीं आता और मैं गाना चाहता भी नहीं हूं। तो सावन आया है, यहां पर जो सावन शब्द है ना, ये एक तो सावन, सावन मौसम का है सावन, है ना, और दूसरा सावन का अर्थ बड़ा खुशहाली से है, है ना, मतलब जो कवि है वो बड़ा खुश है, तो उसके जीवन में ना बड़े खुशहाली है। एक तो खुशहाली का सावन आया है और एक तो मौसम वाला सावन आया है, तो सावन के जो है वो दो अर्थ हैं। तो श्लेष अलंकार में शब्द एक है, अर्थ अनेक है। चौथी लाइन क्या है, अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर छोटी बात बताई, यानी अतिशयोक्ति अलंकार हम कब कहेंगे, जब किसी छोटी बात को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा करके किया जाए, वहां पर हम जो है अतिशयोक्ति अलंकार रखते हैं। अब अतिशयोक्ति अलंकार में एक फेमस एग्जाम्पल आप देखे होंगे कि क्या होता है अतिशयोक्ति अलंकार में। बड़ा फेमस एग्जाम्पल था कि महाराणा प्रताप का घोड़ा, जब तक महाराणा प्रताप सोचते कि जो है नदी को पार कैसे करें, तब तक चेतक नदी के उस पार था। या हनुमान जी की पूंछ में आग लगते देर नहीं कि सारी लंका जल के राख हो गई और सारे राक्षस डर के भाग गए। और अतिशयोक्ति में अगर हम बात करें तो अपना जो फिल्मी एग्जाम्पल है ना, आपने गाना सुना होगा, सुनो ना संगमरमर की ये मीनारें, कुछ भी नहीं है आगे तुम्हारे। तो ये क्या है, संगमरमर की मीनारें भी उसकी प्रियतमा के आगे कुछ भी नहीं है। यह अतिशयोक्ति अलंकार है कवि की, है ना। तो जहां पर किसी चीज को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के एग्जैगरेशन कर दिया जाए, बहुत ज्यादा बढ़ाया चढ़ाया जाए, तो ये चारों एग्जाम्पल से समझ गए। नहीं समझे तो वीडियो को दोबारा देखना और अच्छे से देखना। तो जो जो एग्जाम्पल मैं बता रहा हूं ये आपके माइंड में सेट हो गए। बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बात करना, एक शब्द के अनेक, एक शब्द है अर्थ अनेक है। यहाँ पर दो शब्दों का जोड़ा आता है, दोनों के अर्थ अलग अलग है, और यहाँ पर किसी एक पर्टिकुलर वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है। तो अनुप्रास, यमक, श्लेष, अतिशयोक्ति, चार अलंकार के बाद देखेंगे। चरण कमल एक रूप मानकर रूपक की परिभाषा, सा से से समसरस उपमा जी की आशा, ठीक है। उत्प्रेक्षा संकेत समझिए, मनु मानो जनु जानो, और दो चीजों में भ्रम पैदा हो भ्रांतिमान पहचानो। तो ये चीज है। सबसे पहले देखेंगे चरण कमल एक रूप मानकर। देखिए यहाँ पर उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा को एक ही लाइन में समझेंगे। यहाँ पर मैंने इसको लिख दिया है, उपमा को, रूपक को और उत्प्रेक्षा को एक एक लाइन में समझेंगे। देखिए दो चीजों की तुलना, कंपैरिजन बिटवीन टू थिंग्स, जैसे जैसे ये चांद सा रोशन चेहरा, ये झील सी नीली आंखें, या जैसे आ, कुछ भी समझ लो, चरण कमल के समान, है ना, चरण जो है वो कमल के समान। देखिए आगे मैंने लिखा भी है एग्जाम्पल, मुख चंद्र सा, यानी चंद्रमा जो है वो, मतलब मुख जो है वो चंद्रमा के समान है, तो क्या होगा, उपमा, ठीक। मुख चंद्र सा कहूं तो उपमा, मुख ही चंद्र है तो कहूं रूपक, और मानो मुख चंद्र हो तो उत्प्रेक्षा। एक लाइन में समझ लीजिए तीनों, मुख चंद्र सा उपमा, मुख चंद्र है रूपक, और मानो मुख चंद्रमा है तो मनहु मानो जनहु जानो, जहां पर आ जाए कि मानो जानो जय, है ना, ये उत्प्रेक्षा में आता है। तो यहां पर देखिए वही चीज कह रहा है ये लाइन में जो है, यहां पर देखिए साफ साफ क्या कह रहा है, चरण कमल एक रूप मानकर रूपक की परिभाषा, यानी जहां पर चरण को ही कमल का रूप मान दिया जाए, यानी चरण कमल ही है, कमल के समान है तो आपका उपमा होगा, लेकिन कमल ही है तब आपका रूपक होगा। इसके बाद आपका जो है उपमा हो गया, उत्प्रेक्षा हो गया, अब बचा आपका भ्रांतिमान और संदेह अलंकार। भ्रांतिमान को समझते हैं, देखिए आगे, अतिशयोक्ति बहुत बढ़ा चढ़ाकर बात होना, सुनो ना संगमरमर की ये मीनारे, मैंने आपको बता दिया। रूपक अलंकार जो है इसके बाद जहां भ्रम पक्का हो जाए, ये बड़ा फेमस एग्जाम्पल है, बड़ा ट्रेडिशनल एग्जाम्पल है। यहां पर देखिए भ्रांतिमान और संदेह में डिफरेंस ये होता है कि संदेह में जो डाउट है वो डाउट बना रहता है, लेकिन भ्रांतिमान में भ्रम पक्का हो जाता है। जैसे किंशुक कुसुम जानकर झपटा तोते की निज लाल चोंच पर, और तोते ने निज चोंच चलाई जामुन का फल उसे समझकर। कैसे? किंशुक कौन है? भंवरा। भंवरे ने क्या किया? कुसुम यानी फूल, है ना, कुसुम जानकर यानी भंवरे ने फूल समझकर झपटा। कहाँ झपटा? तोते की निज लाल चोच पर। तोते की चोच लाल होती है ना, तो उसको भंवरे को हो गया भ्रम। वो सोचा कि ये फूल है, तो भंवरा गया तोते की चोंच पे, लाल चोंच पे झपट पड़ा। तो एक भ्रम तो यहाँ पर भंवरे को हो गया, लेकिन जब वो झपटा तो उसका भ्रम क्लियर हो गया ना कि नहीं ये तोते की चोंच है। यहाँ पर वाक्य में आपको पता चल रहा है कि तोते की निज लाल चोंच पर, यानी भंवरे का जो भ्रम है वो तोते की लाल चोंच पर था, और तोते ने निज चोंच चलाई, और तोते ने भी अपनी चोंच चला दी जामुन का फल उसे समझकर, यानी भंवरा काला होता है ना, तो भंवरे को जामुन का फल समझकर तोते ने भी अपनी चोंच चला दी। तो यहाँ पर भ्रम हुआ तोते को भी और भ्रम हुआ भंवरे को भी। तो यहाँ पर दोनों का जो भ्रम है वो कंफर्म हो रहा है कविता पढ़ने के बाद। किसको? आपको। भ्रम कविता में उन दोनों को है, लेकिन आपको ये क्लियर है कि भंवरे ने तोते की चोंच को क्या समझा? फूल। आप ये चीज क्लियर हो जा रहे हैं। और तोते ने भंवरे को जामुन का फल समझा, तो पाठक को तो ये चीज क्लियर है। तो इसमें अलंकार कौन सा निकल के आया? भ्रांतिमान अलंकार। अच्छा, संदेह अलंकार में क्या होता है कि संदेह में भ्रम जो है वो बना रहता है, डाउट जो है संदेह अलंकार में वो बना रहता है, ये आप जान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो अगर कोई अलंकार आपको ना समझ में आया हो तो वो आप पूछ सकते हो, ठीक है। अगर कोई अलंकार ऐसा है जिसे आप ना समझे हो तो जरूर पूछिए। और फिल्मी एग्जाम्पल आपको कैसे लगे, ठीक है। संदेह अलंकार के बारे में बात करते हैं। इसके बाद संदेह में डाउट जो है वो आपका बना रहता है, मतलब कविता पढ़ते समय भी जो है ये चीजें क्लियर नहीं होती हैं। कुछ ऐसे एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले देखिए, श्लेष अलंकार, मोहब्बत बरसा देना तू सावन आया है, ये हो गया। यमक अलंकार, सजना है मुझे सजना के लिए, तो सजना के दो अर्थ हैं। और इसके बाद अब आपका बचता है संदेह अलंकार, जिसका एग्जाम्पल मुझे आपको बताना है। इसका मैंने पीडीएफ नहीं तैयार किया था क्या, है ना, पीडीएफ में इसका जो है एग्जाम्पल नहीं, तो संदेह अलंकार का एक एग्जाम्पल है कि सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, है ना। ये बड़ा बढ़िया जो है संदेह में डाउट बना है कि सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी, यानी साड़ी के बीच में नारी है यानी स्त्री है, या नारी के बीच साड़ी है। इसका निश्चय नहीं हो पा रहा है, ये डाउट नहीं क्लियर हो पा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर संदेह अलंकार होगा। इस वीडियो को कम से कम तीन चार बार रिपीट करके देखना और शेयर करना। जो मैंने फिल्मी एग्जाम्पल्स बताए हैं उनको एक बार माइंड में सेट करने की कोशिश करना, तब आपको पता चलेगा कि हाँ सर ने मतलब दोनों चीजें ट्रेडिशनल में बता दी आपको। संदेह अलंकार क्लियर हो गया, भ्रांतिमान अलंकार क्लियर हो गया, रूपक अलंकार क्लियर हो गया ना। ये चांद सा, चांद सा रोशन चेहरा, यानी चांद सा रोशन चेहरा, चेहरा जो है वो चांद सा ही रोशन है। चांद के जैसे अगर कह दें कि चेहरा चांद के जैसे है, है ना, ये चांद मतलब देखिए जहां पर कंपैरिजन हो और जहां पर कंपैरिजन ना हो, दो अलग अलग चीजें। वैसे मुझे नहीं लगता कि ये एग्जाम्पल यहाँ पर उतना फिट है चांद सा रोशन चेहरा पर, जुल्फों का रंग सुनहरा, लेकिन जुल्फों का रंग सुनहरा कह रहा है ना, तो ये चीजें मतलब रूपक में नहीं, मुझे लगता है कि सा सी से की वजह से ये उपमा में जाना चाहिए। क्या लगता है आप सबको? इस पर जरा कमेंट करके बता देना। ये बनाने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, रूपक की जगह उपमा वहां पे लिखना चाहिए था। तो उत्प्रेक्षा, उपमा और रूपक, मुखचंद्र सा मुखचंद्र है, मानो मुखचंद्र है, ये एग्जाम्पल क्लियर है। उपमा में दो चीज की तुलना, रूपक में दो चीजें एक कर देना, उत्प्रेक्षा में दो चीजों का एक समान होना कल्पना। तो पहली बात इसमें क्या क्या याद रखेंगे, ये जो आठ लाइन की कविता है वो आप याद कर लीजिए, अलंकार की कविता, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अलंकार की ट्रिक में इसकी कविता, एग्जाम्पल्स, ये दो तीन चीजें अगर आपने माइंड में सेट कर ली तो भाई साहब आपको कोई भी मतलब कोई भी जो है नहीं हरा सकता। आप चीजों का अर्थ समझ गए, कविता का अर्थ समझ गए, अलंकार आभूषण है, शब्द अलंकार, अर्थालंकार, और फिर इसके बारे में कभी डिटेल से मतलब एक पूरा लेक्चर होगा। ये तो बस एक ट्रिकी वीडियो था कि आप ट्रिक से ऊपर ऊपर से चीजें समझ जाओ कि हाँ होता क्या है एग्जैक्टली। तो अभी ये होता क्या है ये अगर क्लियर हो गया हो तो कमेंट कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मैंने अपनी कोशिश भरपूर की कि भाई आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू सेट कर दिया जाए माइंडसेट, और तीन चार बार ये वीडियो देखोगे तो आपके माइंडसेट हो जाएंगे, ठीक है। तो जितने अलंकार मैंने बताए सच में ये इंपॉर्टेंट है और यही परीक्षा में आते हैं, और बाकी जो भी टाइप्स हैं वो उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं और ना ही इतना परीक्षा में आते हैं। परीक्षा में आने वाले अलंकारों को आपने समझ लिया तो वीडियो पे लाइक बनता है, और एम करता हूं मैं कम से कम दो से ढाई हज़ार लाइक इस पे आना चाहिए। दो हज़ार से ढाई हज़ार लाइक अगर आता है तो मैं इसका और एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा और फर्स्ट क्लास आप समझेंगे। Bye bye, take care, thank you so much.